जिंदगी का सफर सुहाना हो, इसके लिए सावधान रहना जरूरी है। रोजमर्रा की आपाधापी में कुछ देर बैठकर सोचना समझना भी जरूरी है कि हमारे आसपास क्या हो रहा है और जो कुछ हो रहा है उससे हमारी जिंदगी, हमारा परिवार कैसे प्रभावित हो सकता है। इसलिए हॉर्न बजाकर बाखबर करने वाली खबर जरूरी होती है। और आज की ये खबर मुंबई की Manhole वाली मुसीबत से जुड़ी है। मानसून की एंट्री के साथ ही मुंबई में कई समस्याएं शुरू होती हैं, लेकिन इनमें सबसे ज्यादा चिंता खुले Manhole को लेकर होती है, क्योंकि इनकी वजह से जान भी चली जाती है। जीएनटी की टीम ने मुंबई के कुछ इलाकों में मैनहोल्स की हालत देखी और समझा कि हादसों को रोकने के लिए इस साल BMC ने क्या इंतजाम किए हैं।
अगर सड़क पर घुटनों तक पानी जमा हो तो भला सड़क कैसे नजर आएगी, और जब सड़क नहीं दिखेगी तो ऐसा खुला Manhole भी दिखाई नहीं देगा। यानी यहां से गुजरे तो Manhole में गिरने का खतरा रहेगा, कोई जख्मी हो सकता है, किसी की जान जा सकती है। और हर साल बारिश में मुंबई इस खतरे का सामना करती है। यानी बरसात के मौसम में मुंबई की समस्या सिर्फ जल जमाव या गड्ढों की नहीं है, बल्कि सबसे बड़ी चुनौती खुले मैनहोल्स की रही है।
हर साल मानसून के समय मुंबई में सबसे ज्यादा दुर्घटनाएं खुले मैनहोल्स की वजह से होती हैं। मुंबई में हर साल कितने ही लोग खुले मैनहोल्स में गिरकर अपनी जान गंवा देते हैं और बुरी तरीके से जख्मी हो जाते हैं। BMC की तरफ से हर साल ये वादे किए जाते हैं और ये आश्वासन दिया जाता है कि इस साल मुंबई में कहीं भी खुले मैनहोल्स की वजह से कोई भी हादसा नहीं होगा, मगर ये वादे खोखले ही साबित होते हैं।
गुजरे वर्षों में मुंबई में खुले मैनहोल्स की वजह से अनगिनत हादसे हुए हैं। बारिश के दिनों में गड्ढों से बचते बचाते अगर कोई निकल भी जाए तो Manhole का अंदाजा लगाना मुश्किल होता है। खासकर जब पानी का बहाव तेज हो तो संकट और बड़ा हो जाता है। बारिश के दिनों में मुंबई की मुश्किलों की पड़ताल करते हुए जीएनटी की टीम ने कई इलाकों में Manhole को लेकर BMC की तैयारी को जांचा परखा। पहले आपको बताते हैं कि मुंबई में खुले मैनहोल्स कितने खतरनाक साबित होते हैं। 11 जुलाई 2019 को गोरेगांव में 3 साल के बच्चे की मौत मैनहोल्स में गिरने की वजह से हो गई। 14 जुलाई 2019 को धारावी में एक बच्चे की मौत हुई। 5 सितंबर 2019 को नाला सोपारा में 6 साल के बच्चे की मौत हो गई। एनसीआरबी के अनुसार महाराष्ट्र में 2021 में कुल 19 लोगों की मौत मैनहोल्स की वजह से हुई थी। खुले मैनहोल्स से होने वाले अनगिनत हादसों को देखते हुए कोर्ट ने सख्ती दिखाई और सभी खुले मैनहोल्स को बंद करने का आदेश दिया।
इस साल माननीय कोर्ट ने BMC को फटकार लगाते हुए उनको आदेश दिए कि मुंबई में जितने भी खुले मैनहोल्स हैं उनको अच्छी तरीके से बंद करना अनिवार्य होगा, नहीं तो कार्रवाई भी की जाएगी। ऐसे में इस साल BMC ने पूरे मुंबई में मैनहोल्स को, जितने भी खुले मैनहोल्स हैं उन सबको अच्छी तरीके से ढक दिया है। मुंबई का दादर इलाका ये हिंदमाता का इलाका है जहां पर पहली बारिश में ही पानी पूरी तरीके से भर जाता है। पानी भरने से लोगों को बड़ी दिक्कत होती है और उसकी वजह से manhole यहाँ पर खुले रखे जाते थे, मगर अब इंतजामात कर लिए गए हैं, ऐसी नेट्स बिठाई गई हैं जिससे manhole भी बंद रहेगा और पानी भी जो है वो ड्रेन में जाता रहेगा।
मैनहोल्स को लेकर BMC की मुस्तैदी का असर नजर आता है। मुंबई के जिन इलाकों में जल जमाव की समस्या है वहां मैनहोल्स को बंद कर दिया गया है और ऐसे इंतजाम किए गए हैं कि वहां से पानी भी निकलता रहे और कोई हादसा भी न हो।
पहले तो काफ़ी 8-10 साल पहले मैंने देखे हैं, लेकिन अभी काफ़ी इम्प्रूव किया है BMC ने और सब जगह उन्होंने एक नया टेक्नोलॉजी यूज़ करके पंप्स लगाए हैं और वो जो पाइप्स है, वो ड्रेनेज सिस्टम किया है, उसको पूरा जाली से कवर किया है। सो पानी जो है पूरा ड्रेन आउट हो रहा है और ये साल कोई दिक्कत नहीं आ रही हिंदमाता जंक्शन पे, जो पहले स्विमिंग पूल होता था, is quite good, very nice.
यानी सड़कों के गड्ढे भरने के मामले में भले ही BMC पीछे हो, लेकिन खुले मैनहोल्स की समस्या को उसने गंभीरता से लिया है। इस साल बारिश आने से पहले ही सुरक्षा के जरूरी इंतजाम कर लिए गए। खासकर पानी में डूब जाने वाले हिंदमाता इलाके में लोगों को इस बात की खुशी है कि सभी मैनहोल्स बंद हैं। हालांकि कई इलाके ऐसे हैं जहां अभी भी यह समस्या मौजूद है।
Manhole की स्थिति इस वक्त अपने एरिया में तो ठीक है, हिंद माता लाइक परेल ड्रेन हो जाता है पानी, मगर आगे का उस तरफ जो साउथ बॉम्बे है बिल्कुल नहीं है। ओपन, यस 100% पानी ओवरफ्लो होता है। अभी मैं गोरेगांव में भी मेरा एक फ्लैट है, मैं गोरेगांव में ओबराय मॉल के यहाँ जब कभी पानी नहीं भरता था वहाँ पानी भरना शुरू हो गया है। मैनहोल्स ओपन हो जाते हैं, वो भी नीचे पता नहीं चलेगा पानी के अंदर है।
खुले मैनहोल्स के मामले में लापरवाही सिर्फ BMC की नहीं है। एक बड़ी समस्या ये है कि मैनहोल्स के ढक्कन चोरी हो जाते हैं। यानी इधर BMC manhole को ढकती है, उधर कुछ पैसों के लालच में उनको चुरा लिया जाता है। मैनहोल्स पहले की तरह ही खुले रह जाते हैं।
जो रात को 3-4 बजे जो manhole का जो ढक्कन वगैरह चोरी करके लेके जाते हैं, उनको मिलता क्या है, 50-100 रुपया। लेकिन वो 50-100 रुपये के लिए वो लोग ये सब चोरियां वगैरह करते हैं। चक्कर में वो लोग किसी की जानें चली जाती है 50-100 रुपए के चक्कर। लेकिन उनके लिए 50-100 रुपया ऐसे लगता है कि बहुत भारी है, लेकिन 50-100 के लिए एक आदमी की जान जाती है। तो उसके ऊपर पुलिस प्रशासन और महानगर पालिका दोनों ने ध्यान देना चाहिए। समझो चोरी हुआ तो भी वो वापस दूसरे दिन उधर लगना चाहिए, वैसी कुछ व्यवस्था करो। वो चोर को ताला नहीं है, चोर को कोई ताला नहीं है, चोर चोरी करके जाता ही है।
मैनहोल्स के ढक्कन की चोरी रोक पाने में जब BMC नाकाम रही तो उसने इसका तोड़ निकालने की कोशिश की। अच्छी बात यह है कि BMC अब नई तरह के ढक्कन लगाने जा रही है, जिनकी चोरी होने पर तुरंत ही पता चल जाएगा, क्योंकि उनमें अब सेंसर लगा होगा।
अब BMC बहुत जल्द आधुनिक मैनहोल्स के ढक्कन लाने जा रही है। ये आधुनिक तरीके से काम करेगा। ढक्कन के नीचे एक सेंसर लगा होगा, अगर manhole खुल रहा है वो BMC को पता चलेगा और अगर manhole बहुत देर तक खुला है और चोरी की वारदातें सामने आती है तो वो भी BMC को अच्छी तरीके से पता चल जाएगा, जिससे manhole को तुरंत ही बंद किया जा सके और लोगों की जान खतरे में ना डाली जाए। मुंबई के ज्यादातर जगहों पर इस साल मानसून के समय मैनहोल्स को पूरी तरीके से ढक दिया गया है और BMC की तरफ से सारे इंतजामात मैनहोल्स को लेकर किए गए हैं। कैमरामैन साहिल चौहान के साथ पारस दामा, good news today.